नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Khabar HP और आइए वक्त हो गया हिमाचल प्रदेश के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप हिमाचल प्रदेश के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
सुक्खू सरकार ने पलटा एक और फैसला, पीडब्ल्यूडी के सोलह सर्किल डिवीजन डी नोटिफाई। जी हां, नवनिर्वाचित कांग्रेस की सुक्खू सरकार ने पूर्व जयराम सरकार का एक और फैसला पलट दिया है। नई सरकार ने हिमाचल प्रदेश में लोक निर्माण विभाग के सोलह सर्किल डिवीजन, सब डिवीजन और सेक्शन को डी नोटिफाई कर दिया है। वहीं आपको बता दें कि ये सोलह सर्किल डिवीजन, सब डिवीजन और सेक्शन चार मई दो हज़ार बाईस से चौदह अक्टूबर दो हज़ार बाईस के बीच खोले गए थे। शुक्रवार को जारी आदेशों के अनुसार इन सभी को डी नोटिफाई किया गया और पूर्व में हुई इन कार्यालयों से संबंधित सभी सूचनाएं रद्द की गई। भारत में अलर्ट, स्वास्थ्य मंत्रालय की तैयारियां बेहद खतरनाक है। ओमिक्रॉन का सब वेरिएंट बी एफ सेवन। जी ओमिक्रॉन के सब वेरिएंट बी एफ सेवन ने चीन में तबाही मचा दी है। यह वायरस बेहद खतरनाक है और तेजी से फैल जाता है। वहीं आपको बता दें कि वायरस के घातक होने का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि यह इम्यून सिस्टम से भी बच निकलता है। इसका इंक्यूबेशन पीरियड बहुत कम है और यह किसी भी व्यक्ति को बहुत तेजी से संक्रमित कर देता है। यही वजह है कि चीन में रफ्तार के साथ मामले बढ़ रहे हैं, जिससे सैकड़ों लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं आपको बता दें कि विशेषज्ञों का अनुमान है कि आने वाले समय में दस फीसदी आबादी इसका शिकार हो सकती है। इसका पता लगाने के लिए जीनोम सीक्वेंसिंग बेहद जरूरी है। उधर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने चीन सहित दुनिया के कई देशों में कोविड संक्रमण के बढ़ते मामले को देखते हुए बुधवार को भारत में कोरोना महामारी के प्रकोप से निपटने की तैयारियों की समीक्षा की और सतर्कता, सावधानी और निगरानी बरतने पर जोर दिया। समीक्षा बैठक के दौरान श्री मंडाविया ने सतर्कता, सावधानी और निगरानी बरतने पर खास जोर दिया। उन्होंने कहा कि सार्वजनिक तथा भीड़ भाड़ वाले संस्थानों पर कोविड मानकों का पालन सुनिश्चित किया जाना चाहिए। उन्नीस सौ चौहत्तर से पहले शहरी क्षेत्र में झुग्गी झोपड़ियों में रह रहे हजारों लोगों को मिलेगा मालिकाना हक। जी हिमाचल प्रदेश में वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर से पहले शहरी क्षेत्र में झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले लोगों को सैंतीस वर्ग मीटर जमीन का मालिकाना हक मिलेगा। शहरी विकास विभाग ने नियम अधिसूचित कर दिए हैं। अब उपायुक्तों की अध्यक्षता में कमेटी गठित होगी। वहीं आपको बता दें कि पात्र लोग मालिकाना हक के लिए आवेदन कर सकेंगे। अगर लोगों ने ज़्यादा जमीन कब्जाई है तो उसे सरकार वापस लेगी। गरीब रेखा से नीचे रहने वाले और आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों जिनकी सालाना आय तीन लाख रुपये से कम होगी, उन्हें यह अधिकार मिलेगा। कमेटी स्लम एरिया तय करेगी। नियमों के मुताबिक बिजली, पानी और सैनिटाइजेशन आदि की व्यवस्था देखी जाएगी। सरकार के इस फैसलों को हजारों लोगों को फायदा होगा। लाहौल स्पीति में भूकंप के झटके दो दशमलव छह रिएक्टर स्केल मापी गई तीव्रता, पाँच किलोमीटर गहराई, घरों से बाहर निकले लोग। जय हिमाचल के जनजातीय जिला लाहौल स्पीति में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं, जिसकी तीव्रता दो दशमलव छह रिएक्टर स्केल मापी गई है। भूकंप के झटके महसूस होते ही लोग अपने घरों से बाहर निकल गए। हालांकि भूकंप से कोई जान माल के नुकसान की जानकारी नहीं है।
भारत जोड़ो यात्रा से बीजेपी सरकार की निभीली, कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता कुलदीप राठौर बोले, राहुल गांधी को रोकने की रची जा रही साजिश। जी राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को कोरोना की आड़ में रोकने का प्रयास किया जा रहा है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के राष्ट्रीय प्रवक्ता कुलदीप राठौर ने बुधवार को शिमला में प्रेस वार्ता में यह आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि गुजरात में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अन्य केंद्रीय नेता हजारों लोगों की भीड़ के साथ जनसभाएं कर रहे थे, तब क्या कोविड प्रोटोकॉल का पालन किया गया? वहीं राहुल गांधी की पैदल यात्रा से जिस तरह की भीड़ जुट रही है, बीजेपी उससे घबरा गई है। कुलदीप ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी को लग रहा है कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले राहुल गांधी बड़ी चुनौती बनकर उभरेंगे, इसलिए सुनियोजित ढंग से राहुल गांधी की पदयात्रा को रोकने का प्रयास किया जा रहा है। बरमाना में प्रदर्शन, ट्रक ऑपरेटर बोले बिना शर्त प्लांट शुरू करें अदानी समूह। जे बीडीटीएस ट्रक ऑपरेटर ने अदानी समूह से बिना शर्त सीमेंट प्लांट शुरू करने की मांग की है। बुधवार को एसीसी कंपनी और ट्रक ऑपरेटरों के बीच माल भाड़े को लेकर चला गतिरोध आठवें दिन में प्रवेश कर गया। वहीं बुधवार को भी ट्रक ऑपरेटरों ने बरमाना में धरना प्रदर्शन किया। बीडीटीएस भवन से प्लांट के गेट तक रैली निकाली गई। गेट के सामने एकत्रित हुए ट्रक ऑपरेटर अदानी समूह के खिलाफ खूब गरजे। वहीं बीटीटीएस के पूर्व प्रधान लेखराम वर्मा ने कहा कि प्लांट बंद हुए एक हफ्ते से ज्यादा हो गया है। हर दिन ऑपरेटरों को करोड़ों का नुकसान उठाना पड़ रहा है। अदानी ग्रुप दादागिरी कर रहा है। बिलासपुर के हितों की परवाह नहीं की जा रही है। सुक्खू सरकार ने पलटा पूर्व सरकार का एक और फैसला, एक सौ इक्यासी स्वास्थ्य संस्थान डी नोटिफाई। जे नवनिर्वाचित कांग्रेस की सुक्खू सरकार ने पूर्व जयराम सरकार का एक और फैसला पलट दिया है। नई सरकार ने हिमाचल प्रदेश में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के तहत 1 अप्रैल 2022 के बाद नए खोले और अपग्रेड किए गए एक सौ इक्यासी स्वास्थ्य संस्थानों को डिनोटिफाई कर दिया गया है। विकास कार्य लटकाने पर 28 पंचायत प्रधानों को भेजे कारण बताओ नोटिस। जे हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले की 28 पंचायतों में विकास कार्य को लटकाने वाले पंचायत प्रधानों के खिलाफ डीसी कांगड़ा डॉक्टर निपुण जिंदल ने कारण बताओ नोटिस किए हैं। डीसी कांगड़ा ने इन प्रधानों से जवाब मांगा है कि क्या कारण थे कि पंद्रहवें वित्त आयोग के तहत विकास के लिए आने वाले पैसे को भी वह अपनी पंचायत में खर्च नहीं कर पाए हैं। इन प्रधानों को पंद्रह दिन के भीतर नोटिस का जवाब देने के लिए कहा गया है। वहीं आपको बता दें कि तय अवधि में उत्तर न देने वाले प्रधानों पर हिमाचल प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के तहत कार्रवाई की जाएगी। कोरोना पर सरकार अलर्ट, प्रधान सचिव सुभाषिस ने अधिकारियों के साथ की बैठक। जे चीन, कोरिया, अमेरिका समेत कई देशों में एक बार फिर तेजी से फैल रहे कोरोना के मामले को देखते हुए राज्य सरकार ने हिमाचल प्रदेश में अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी एडवाइजरी के बाद राज्य सरकार ने स्वास्थ्य अधिकारियों को सतर्क रहने के लिए कहा है। वहीं बुधवार को प्रधान सचिव स्वास्थ्य सुभाषित पंडा ने इसके बारे में स्वास्थ्य अधिकारियों के साथ बैठक की। इसमें कोरोना से निपटने के लिए उचित प्रबंधन करने के निर्देश जारी किए गए। वहीं वीरवार को प्रधान सचिव स्वास्थ्य सभी सभी, सभी मेडिकल कॉलेजों के प्रिंसिपलों, सभी सीएमओ और वरिष्ठ चिकित्सा अधीक्षकों के साथ कोरोना से बचाव के लिए की जा रही तैयारियों को लेकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करेंगे।
बागवानों के लिए चार जनवरी से होगी फलदार पौधे की बिक्री, पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा वितरण। जेनोनी विश्वविद्यालय में बागवानों के लिए फलदार पौधे की बिक्री चार जनवरी से शुरू होगी। यह बिक्री पहले आओ पहले पाओ के आधार पर की जाएगी। इस वर्ष विश्वविद्यालय के मुख्य परिसर और क्षेत्रीय स्टेशनों की ओर से फलों की विभिन्न किस्मों के दो लाख से ज़्यादा पौधे तैयार किए गए हैं। वहीं सेब, कीवी, पलम, खुमानी, आड़ू, अखरोट, चेरी, अनार, नेटरीन, परसिमन, पेगन नट, अंगूर, नाशपाती के पौधों की बिक्री इस दौरान होगी। वहीं आपको बता दें कि विश्वविद्यालय के मुख्य परिसर में फल विज्ञान विभाग, बीज विज्ञान और अनुसंधान निदेशालय के तहत मॉडल फार्म में करीब एक लाख पंद्रह हजार पौधे तैयार किए गए हैं। पूजा पाठ के बहाने लाखों की ठगी करने वाले दो तांत्रिक गाजियाबाद से गिरफ्तार। जी हिमाचल प्रदेश के जिला कुल्लू के रायसन में एक घर में पूजा पाठ करने के नाम पर लाखों की ठगी के मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने एक महिला समेत दो तांत्रिक को उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद से दबोचा है। वहीं आपको बता दें कि सत्रह दिसंबर को रायसन की एक महिला ने सदर पुलिस थाना कुल्लू में शिकायत दर्ज करवाई थी। इसके बाद अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक आशीष शर्मा ने आरोपियों को गिरफ्तार करने के लिए एक विशेष पुलिस दल का गठन किया। इसका नेतृत्व उन्होंने स्वयं किया। वहीं आपको बता दें कि पुलिस की जांच में शिकायतकर्ता और उसके परिवार को तांत्रिक और उसकी सहयोगी के एक मोबाइल फोन के अलावा कुछ नहीं था। दोनों फोन भी आरोपियों ने बंद रखे थे। साइबर सेल कुल्लू के आरक्षी विकास की मदद से तांत्रिक और उसके सहयोगी के असली नाम पता मालूम किया। आश्रितों को चौदह लाख बासठ हजार मुआवजे देने के आदेश। जय शिमला जिला अदालत चक्कर ने वाहन दुर्घटना में मारे गए व्यक्ति के आश्रितों को चौदह लाख बासठ हजार रुपये का मुआवजा देने के आदेश दिए हैं। वाहन दुर्घटना दवा न्यायाधिकरण शिमला में मुआवजे की राशि पर छह फीसदी ब्याज अदा करने के भी आदेश दिए हैं। वहीं अदालत ने स्पष्ट किया है कि मुआवजे की राशि दो माह के भीतर वाहन मालिक और ड्राइवर को देनी होगी। आश्रितों में मृतक की पत्नी और चार बच्चे शामिल हैं। दोस्तों मामला है कि पंद्रह अक्टूबर 2022 को वह मोहन सिंह सेंज से चौपाल गाड़ी में जा रहा था। रास्ते में यह गाड़ी अनियंत्रित होकर गहरी खाई में गिर गई। इस दुर्घटना में मोहन की मौत हो गई। मृतक के आश्रितों ने मोटर दुर्घटना दवा न्यायाधिकरण शिमला के समक्ष मुआवजे के लिए याचिका दायर की थी। दलील दी गई कि इस दुर्घटना का मुख्य कारण चालक की लापरवाही थी। वहीं अदालत ने दोनों पक्षों की दलीलों को सुनने के बाद आश्रितों की ओर से मुआवजे के लिए दायर की गई याचिका को स्वीकार किया। हिमाचल में शीतलहर का प्रकोप, सात शहरों का न्यूनतम तापमान माइनस में पहुंचा। जय हिमाचल प्रदेश में शीतलहर का प्रकोप जारी है। प्रदेश के सात शहरों का तापमान माइनस में पहुंच गया है। पिछले 24 घंटे में प्रदेश के सात शहरों का न्यूनतम तापमान माइनस में दर्ज किया गया। वहीं आपको बता दें कि लाहौल स्पीति के कुकुमसेरी का न्यूनतम तापमान माइनस सात दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। वहीं मैदानी जिलों में सुबह और शाम के समय धुंध छाई रहने से वाहनों की आवाजाही भी प्रभावित हो रही है। विजिबिलिटी कम होने से लोगों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं हिमाचल प्रदेश में क्रिसमस के दिन किन्नौर, लाहौल, चंबा और कुल्लू के ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बर्फबारी के आसार हैं। पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता से प्रदेश के मौसम में बदलाव आने का पूर्वानुमान है। चलिए वो चलते हैं आज की आखिरी खबर। एटीएम में कम कैश डालकर की चौवन लाख पचास हजार से अधिक की हेराफेरी।
जिला मंडी के एटीएम में पैसा कम डालने वाली निजी कंपनी के दो कर्मचारियों ने चौवन लाख अठहत्तर हजार पाँच सौ रुपये की हेराफेरी को अंजाम दिया है। वहीं आपको बता दें कि आरोपी हमीरपुर निवासी हैं। साथ ही एटीएम में कम पैसा डालते रहे और झूठी केस रिपोर्ट कंपनी को देते रहे। वहीं सोलह और सत्रह दिसंबर को कंपनी के ऑडिटर ने यह मामला पकड़ा और सूचना कांगड़ा स्थित कंपनी प्रबंधन को दी। वहीं ब्रांच मैनेजर की शिकायत पर धर्मपुर थाना में मुकदमा दर्ज कर पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। वहीं आपको बता दें कि आरोपियों के बैंक अकाउंट और संपत्तियों को खंगाला जा रहा है। दोस्तों, आज की शानदार खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best, जय हिंद, जय हिमाचल।